हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। कैसे हो आप सब? आशा करते हैं सब मस्त और स्वस्थ होंगे अपने अपने घर में। तो आज कोई डेली रूटीन ब्लॉग नहीं है और आज बनाएँगे हम प्याज के पराठे, तो उसी की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। इस तरीके से अगर आप प्याज के पराठे बनाएँगे तो आपके प्याज के पराठे बिल्कुल भी नहीं फटेंगे और एकदम परफेक्ट बनेंगे। ये प्याज निकल गया हमारा ख़राब, तो इसको मैंने साइड में रख दिया है। और सबसे पहली ट्रिक यही है कि आप पतले पतले लंबे लंबे प्याज काटें। ये देखिए मैंने ले ली है पाँच पाँच छः प्याज ली है और इनसे मैंने सिर्फ चार पराठे बनाए हैं, क्योंकि एडिटिंग कर रही हूँ बाद में। ये वीडियो है कल का, दो मई का वीडियो है और आपको देखने को मिलेगा ये तीन मई को। तो ये आटा लगा रहे हैं, सबसे पहला प्रोसेस है आटा लगाने का। तो प्याज को मैंने काट लिया है पहले और अब मैं लगा रही हूँ आटा और उसमें मसाले डालेंगे बाद में। तो दूसरी ट्रिक यही है कि सॉफ्ट आटा लगा के तैयार करें, बिल्कुल अच्छे से लोच लगाते हुए। देखिए हमारा आटा कितना नरम है। और अब इस पर थोड़ा देसी घी लगा के और इसको ढक के रख देंगे। पंद्रह से बीस मिनट इसको रेस्ट पे रख देंगे। इतने में हम अपने जो पराठे में प्याज डालने हैं उनको तैयार कर लेते हैं। तो प्याज मैंने काट ली है, अच्छे से इनको हाथ से एक बार कर दिया है सही। एक एक प्याज के जो पीस है वो अलग अलग हो गए हैं। तो इसमें अब हम डालते हैं, सबसे पहले मैंने इसमें डाल दिया है हींग और अब डाल रही हूँ इसमें अजवाइन। अजवाइन को थोड़ा सा क्रश करके डालें तो इसकी जो महक है वो बहुत ही अच्छी आती है पराठे में। इसके बाद हम इसमें डालेंगे अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर और कसूरी मेथी इसमें ज़रूर डालें, इनका टेस्ट बहुत अच्छा आता है प्याज के पराठे में। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ लाल मिर्च। आप चाहे तो इसमें हरी मिर्च और अदरक भी डाल सकते हैं, लेकिन मेरे पास नहीं थी। अदरक तो थी, हरी मिर्च नहीं थी, तो फिर अदरक मैंने नहीं डाली। वैसे हरी मिर्च के साथ उसको कूट के डाल सकते थे। तो इधर मैंने इसमें डाल दिया थोड़ा गरम मसाला और धनिया पाउडर और ये डाल दिया है इसमें कसूरी मेथी। अगर आपके पास हरी वाली मेथी है तो वो भी डाल सकते हैं आप। तो ये देखिए इनको अच्छे से मिलाएंगे।
और सबसे लास्ट में इसमें हम ऐड करेंगे नमक, क्योंकि नमक अगर हम पहले ऐड कर देंगे तो वो पानी छोड़ देगा। तो पराठे हमारे फटेंगे, अच्छे से नहीं बनेंगे। तो ये देखिए, लास्ट में हमने जो है नमक डाल दिया है। अब इसे हल्के हल्के हाथों से मिलाएँगे, ज़्यादा दाब दे के नहीं मिलाएँगे। बाकी सारे मसाले अच्छे से मिल चुके हैं प्याज में और इधर हमारा आटा हो चुका है तैयार। तो इसमें एक बार लोच लगा के और अब बनाएँगे हम पराठे। तो चलिए देखिए हमारे साथ कैसे पराठे बनेंगे। तो गैस पे हमारा तवा हो गया है गरम, साइड में मैंने रख दिया था, प्याज को तैयार कर रही थी तब। तो अब बनाते हैं पराठे। तो मैं बता रही थी कि जो साइड है उसको थोड़ा पतला करेंगे और बीच का जो हिस्सा है वो थोड़ा मोटा रखेंगे। और कटोरी शेप में इसको ऐसे बढ़ाते हुए थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे और फिर इसमें ढेर सारे प्याज भरेंगे। तो आप देख सकते हो कितनी प्याज है और सिर्फ मैंने चार पराठे बनाए हैं। प्याज बहुत अच्छे से भरी है, बहुत ही अच्छे से। अब इसको प्रेस करते हुए देखिए अच्छे से भरेंगे और फिर इसको सील करेंगे। तो इस तरीके से बनाएँगे तो एक भी प्याज का पराठा फटेगा नहीं। देखते जाइए आप, ये देखिए अच्छे से बिल्कुल। और प्याज का जो पराठा है उसके लिए जो आटा ले वो अपनी नॉर्मल रोटी से ज़्यादा ले, क्योंकि थोड़े पराठे थोड़े मोटे साइज़ के भी होने चाहिए, ज़्यादा पतले पतले पराठे भी अच्छे नहीं लगते। और एक्स्ट्रा जो आटा होता है उसको घुमा के निकाल देंगे अलग और फिर पराठे बनाएँगे। ये देखिए थोड़ा सूखा आटा डाल लेंगे और हथेली की दाब देते हुए इसको थोड़ा बड़ा करेंगे, फिर इसको बेलन से बेलेंगे सूखा आटा डाल के। तो देखिए हथेली से मैंने इसको बड़ा कर लिया है और अब डालेंगे इस पर थोड़ा सूखा आटा और फिर बेलन की सहायता से इसको बड़ा कर लेंगे। तो हमारा प्याज का पराठा आप देख सकते हैं बिल्कुल भी नहीं फटा है। देखिए कितने अच्छे से, और प्याज कितना है इसमें आप देख सकते हैं, पराठे में प्याज दिख रहा है। तो आप सब भी आ जाइए प्याज के पराठे खाने के लिए गर्मा गर्म, और कमेंट में बताना भाई किन किन को प्याज के पराठे पसंद है और किन किन को मेरी वीडियो अच्छी लगी और कौन कौन ये वीडियो देख के प्याज के पराठे बनाने वाला है। और इसको धीमी धीमी आंच पे पकाएंगे तो बहुत ही क्रिस्पी क्रिस्पी सा पराठा बन के तैयार होगा। ये देखिए धीरे धीरे सेकेंगे, गैस है सिम पे, और कलर आप देख सकते हैं पराठे का। तो इसी तरह हम सारे पराठे बना लेंगे। सबसे पहला पराठा आप सबके लिए, ये देखिए। और मैं बना रही हूँ पराठे देसी घी में, तो आप सब आ जाइए खाने के लिए। चाहे तो तेल में भी बना सकते हैं, लेकिन जो देसी घी में स्वाद है वो भाई तेल में नहीं है। तो चलिए वीडियो का करते हैं यहीं एंड।